प्यारा दोस्तों, आप लोग को इडू गुलोगा लेंगी में स्वागत हैं, मैं बप्पु कुमार दोस्तों, ये क्या कहते हैं, कुछ जिनों के बाद, दो-तीन महीने के बाद, बिहार में पंचायती राज, पंचायती चुनाव होने वाला है तो उसी को देखते हैं, बहुत सा एक्जामनेशन आने वाला, जिसे बिहार पुलिस हो गया, बिहार दरोगा काभी, मैंस, या बहुत तरह के जो बिहार से सम्मन्दित एक्जामनेशन होगा, उसमें मैं 100% आप लोग को साथ करना चाहूँगा, पंचायती राज सम्मन्दित, एक-दो कोईचान आपको देखने को मिलेगा, हरे करिकामनेशन हैं, और यह लंबा प्रो, और कभी न कभी यह सुर्फियों में घाता है, काभी इंपोर्टेंट हो जाती है, यह टॉपिक ही काभी अच्छा है, पंचायती राज विवस्ता से, तो मैंने कोशिस किया, उसको भाग वन और भाग टू के माध्यम से, आपको पंचायती राज से संबंदी जितने भी कंसेट होगा, आप जानते होंगे, फिर भी मैं कोशिस करूँगा, इसको और डिटेल्स में हरे एक डॉट को किलियर करें, चलिए, श्टार्ट करते हैं, लिखा हुआ है, पंचायती र पाजवरस्ता की अंतरगत आता है, इसलिए उश्को डिस्कसर करते हुए, हम लोग आगे बढ़ते हैं, समसे पहले हम लोग एक टर्म को समझते हैं, विकेंदरी करन क्या होता है, हम जानते हैं दोस्तों, हमारी भारत का संपूर्ण जनसंख्या का लगवा लगवा 70%, 72% जनस जनसंख्या के लिए एक पावर का distribution होनी चाहिए, जो जन्ता के हाथों में जाए, इसी को देखते हुए हम लोग जैसे पंचायद चुनाब के मादम से मुख्या का चुनाब करते हैं, जेला परसत का चुनाब करते हैं, पंचायद समीधी का चुनाब करते हैं, वार्ड उसकी बिकास की बात करते हैं, उहां की अधिकार अपने अधिकार की बात करते हैं, तो वही कहा गया है, बिकेंद्री करना, नाम ही है, बिकेंद्री करना, distribution है, और पावर को एक संट्रलाइज नहीं होते हुए, नहीं करते हुए, और इस पावर को गाउं तक पहुचाने का प्रोसेस ही भी खेंद्री करना कर लाता है तो देख लेको केंद्रिय परसासन को नीव तबके की लोगों तक पहुचाना अनि क्या होता है केंद्रिय परसासन जैसे केंद्रिय परसासन का मतलब हो गया राज की बात करें तो मुख मंत्री के पास देश की बात करेंगे तो परधान मंतरी के पास Central Government को भी पावर को नीचे तबके तक पहुचाना ही तो केंडरिय परसासं को नीवन तबके के लोगों तक पहुचाना और उनकी भागिटारी को भी उसमें सामिल करना सुनचित करना लेना परसासं का भी के अंदरी करन करलाता है हम जानते हैं कुछ जन परतनीदी होते हैं जैसे मुखिया जन परतनीदी है वह हम लोग किसी कुछ भी समस्या होता है पंचायच लेवल पर गाउन लेवल पर तो हम लोग मुखिया से मिलते हैं पंचायच समीती से मिलते हैं और हम पावर्ड वाड उसको नीचे तक कहुंचा दिया मतलब किया मुखिया वाड़ मेंबर के माध्यम से जनता अपनी समस्या को उनके पास रखेगा और उनके द्वाड़ा फिर आगे तक ये समस्या को आगे पहुंचाया जाएगा और इसकी हल किया जाएगा वही वहाब इक पावर्य ये काल में अस्थाने फौसासन को जो जनत माना गया है जो सॅम राज को मना गया है जो पाब पर्शासन को माना गया तो ही पूछा जाता है प्राकीन काल में अस्थानिय सोसासन का जनक को था तो जो चोल प्रसासन जो की अभी बरतमान में तामिलाडू के च्छत में पढ़ता है चलिए आप लोग को दोस्ते कॉमेंट वॉक्स में बताना है अभी हाल ही में एक BPSC का कुछन ही पूछा गया था आपको पताना है को में इतजार करूँगा आई आधनी काल अस्थानिय सोसासन की बात किया जाए जब माले भारत सोतंत्र हो गया उससे पाली की बात किया जा तो उसमें पर्थम जो नाम आता है लॉड रीपन का नाम आता है 1882 में यह अपने परस्ताव को रखा था भारतिय काल में पंचाइती राजब्यवस्ता यह अस्थानिय सोसासन की जनत जो है लॉड रीपन को माना जाता है बहुत महत्तुण कोईचन है बीपेस्टी का या विहार से समान देती है किसी भी सेंटरल एग्जामनेशन में यह सब कोईचन काली इंपोर्टेंट है अपलाचीन का अस्थानिय सोसासन का जनत जोल प्रसाशन आधनिक काल में अस्थानिय सोसासन का जनत लॉड रीपन 18182 में दोतों इसमें महत्मा कांदी भी कामी परियास किये थे बहुत से भारतियों को बोले थे अस्थानिय सोसासन की मांग भी किया गया था और भारतिय संबीधान में इ रखा गया है। चलिए आगे चलते हैं.. भारत की इस्ट भ़ेड इप्वच्शन है के बीच में उसी के अंतरगते पिचा जाता है किस सम्धरतिय को याद रखेंगे पुछा गया वेश्था भारतियERE Billyer के किसा अनुछेו में राखा गया था हुआ इसी चीज़ का जिक्र किया गया है, भारतिये संवीधान के निती में देशक तत्तु में किस अनुछेट के था पंचायदी राजब्यास्ता ये ग्राम पंचायद को रखा गया है तनुछेट चादिस था आये, जब भारत स्वतांत हुआ था और हम जानते हैं 1992-1993 में पंचायदी राजब्यास्ता को संवेधानिक अधिकार दिया गया था, इससे पाले नहीं था, उसको राज सरकार पर निर्वर करता था उसको कड़ाये और नो कड़ाये, इसको संवेधानिक अधिकार जो हम 1993 में म मुड़ा, उसको कानून संवेधानिक अधिकार मिला था, उसको हम आगे जिकर करेंगे भाग्तू में, बहुत महत्तपूर्ण है, तो इससे पाले भारत में भारत में विकास हो, उसके लिए एक अलग सामदाई विकास, योजना का विकास किया गया, तो तो पूशा जाता है भारत में भारत में विकास गती पतान करने के लिए सामदाई विकास को लागू किया अधा, उसको देखते हुए जवाला लेरू ने पुड़ा, इसके बारे मिस्तित जंकारी लिया, और उसकी गठन की बात किया गा, तो उसमें सरपर्थम बलवन्त राइमिर्टा करना मात है, उसने त्री अस्तरीय पंचयती लेवल का निर्मान किये, रिपोर्ट शुपे जवाह लाल लेरू, तो पुछा ऑन ताथा भारत में त्री अस्तरीय पंचयती लेया लेवल ने फिवाल लेरूं को बितेखताओ, तो उसमें सामा था, उनको इस быстрнес, कालियों प्र ढान, मंत सब्सक्राइब निवास करती है इसलिए भारत गाउं का निवास करती है इसलिए भारत गाउं का मादमा गांधी का जवाल निर्व का अपना बात था भारत की जो आत्मा है वो गाउं में निवास करती है मतलब इसका उद्देस यह था भारत की जो मैक्सिमंण संकिया जो है ना वो गौँ मेन इवास करती है दोस्टों चलिए आगे चलते हैं भारत में तिरियस संपुरी ये पंचायती राज़िवास्था अधारित है दोस्तों जैसे ग्राम अस्तर पर ग्राम पंचाय, प्रखंड अस्तर पर पंचाय समीथी और जिला अस्तर पर जिला परसत का निर्मान किया गया है हम लोग देखते हैं ग्राम अस्तर पर ग्राम पंचाय समीथी प्रमुख की बात करते हैं और जिला आस्तर पर जिला परसत आधेशन होते हैं ये ये जिला परशत परमुक होते हैं उसकी बात करते हैं। दोतों इसकी बारे पर हम लोग काधी डिसकुर्सन करें थे ग्राम अस्तर पर ग्राम पंचैस कौछा है जिसमें वार्ड नम्बर आ गया और जिला अस्तर पर हमें लुख बात किया जाए तो जिला परसद होता है और फिर जिला परसद के द्वाड़ा जिला परमुख को चुना जाता है आए पंचाइदी राज बरस्ता को फेरी फेरी इंपोर्टन है ये कोचन और ये कोचन काफी इंपोर्टन है पंचाइदी 118 महात्मा गंधी के जंदीन के सुव अपसर पे जवाहलान नह्रू के द्वारा 2 October 1909 को राजस्ठान राजी की बात किया जायका तो सर्बोज्थम लाजु किया गया था राजस्थान में थे ना ततकालिन जो पुर्ण बंतरी थे जब पंचायती राज विवस्ता पर्थम राज की बात किया जाए तो राजस्ता और फिर कभी-कभी पूछा जाता है पंचायती राज विवस्ता में दूसरा आज कौन था जहां पंचायती राज विवस्ता की लागू किया गया था तो ऑधर पर जाता है कि परद्धेश पर चलते रहता है से चलते रहता है कुणा एक समय आती हम जानते हैं 1977 में चुनाव होता है और वहां चुनाव होने के बाद कंग्रेस पर्दानमंद्री के रूप में मुडार्गी देशाई आते हैं और वह पर्दानमंद्री के रूप में चुनते हैं गयर कमड़े से उसने क्या किया वलबंत राय मेहता की रिपोर्ट को खारिज कर देता है मानने से इंकार के रुदता और असोक मेहता के माध्यम से उनकी अध्यक्षता में एक रिपोर्ट एक समीती को गठन करते हैं 1977 में और पंचायती व्यवस्ता को रिपोर्ट सोते हैं और यह लागू भी करते हैं तो यह चीज देखिए 1977 में केंद्र में पादी बार गैर कंगरेसी पार्टी जंदा पार्टी की सरकार में परधानमंत्री के रूप में मुराजी देशाई बने और इस सरकार ने 1977 में असोक मेहता क कितने अस्तरिये पंचायती राज व्यवस्ता की बात किया गया था तो दो अस्तरिये की बात किया गया था अब उसको 1978 में लागू भी करते हैं पुन बहुमत से सरकार बनती है और क्या करता जो असोक मेहता के द्वरा जो दो अस्तरिये दो अस्तरिये जो पंचायती राज व्यवस्ता लागू होता है उसको पुना मानने से इंकार कर देती है अस्तरिये के रिपोर्ट को नहीं माना और पलवंद रहे मेहता की रिपोर्ट को ही अड़ाने दिया असा करते हैं आप यह वीडियो देखे होंगे मैंने पोसिश किया काक्वी डिटेल्स में चीज़ को जिक्रिकरने का आपने वीडियो को अंत तक देखा इसलिए बहुत बहुत धन्यवाद मगरे यह बात और करना चाहूंगा वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए जो बच्चे आपके कंटेक्ट में है जो आप वीडियो देख रहा है और रूप अंच्याथी राज व्यवस्ता या कोई भी इसे चैनल पर तो बहुत सा में वीडियो डाल रहा हूं हर एक मैस का भी हिस्ट्री का भी जो ग्रफी का भी तो जो जर्डर कंपेडिशन का तैयारी करना चाहता है जैसे से हो गया या यूप सी बीप सी हो गया तो उन्हों बच्चे को कहिए देखने के लिए य इसको देखिए और आसा करते हैं आप यह दी भाग 1 और भाग 2 देख लेते हैं ना तो कोई भी पंचायती राजवेवस्ता से आपका कंसेप्ट अधूरा नहीं रहेगा और आप एक जाएगे कोई भी एक जामनेशन में तो आप एक क्वेचन कम से कम बात कर आओं ऐसे दो क्वेचन भी पूछा जाता है कोई को एक जामनेशन में देखा जाता है मर कम से कम एक कोई तो आप शूर्ली हंडेट परसेंट भाग 1 और भाग 2 को देख लेते हैं तो बना क्या आईएगा और अपनी सफलता को इदम इदम टार्गेट को नजदिक ले जाएगे थैंक्यू घरी मत